लोकल फंड्स तो लगातार खरीद ही रहे हैं, उसमें कोई डाउट ही नहीं। कल भी आप देखिए पैंतीस सौ पचास करोड़ की खरीदारी लोकल फंड्स की तरफ से हुई है। वापस से आप अठारह सौ पचहत्तर करोड़ की बिकवाली का आंकड़ा FIIs का देख रहे हैं, लेकिन सामने वो देखिए अठारह सौ पचहत्तर करोड़ के कैश में बेचे हैं stocks, सामने पंद्रह सौ करोड़ के स्टॉक फ्यूचर्स खरीदे, तो नेट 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 कितने बेचे, तीन सौ पचहत्तर करोड़ के stocks, ठीक है। सामने दो हज़ार पंद्रह करोड़ के इंडेक्स में बाइंग भी है। तो इसलिए FIIs ने एक्चुअली देखा जाए तो बेचे नहीं, मैंने इसलिए FIIs के संकेत आज न्यूट्रल रखे हैं, इनफैक्ट हल्के पॉजिटिव हैं और लोकल फंड दबाकर साढ़े तीन हजार करोड़ की खरीदारी कर रहे हैं।
अच्छा। अच्छा।
और क्या चाहिए आपको, बढ़िया है मेरे ख्याल से। लोकल फंड्स के अच्छे संकेत है और FIIs के संकेत भी कहीं किसी लिहाज से बुरे नहीं है, कैश में बेच के सामने ले रहे हैं।
हम्म।
और इसीलिए आज की कमेंट्री में आपको बता भी दूं, मेरे लिए ग्लोबल संकेत मजबूत है, कोई दिक्कत नहीं।
जी।
कच्चे तेल की गिरावट से भी हमें थोड़ा सेंटिमेंट के लिहाज से, कच्चे तेल की गिरावट एक डॉलर इंपॉर्टेंट नहीं है मेरे लिए, एक डॉलर गिरना मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं कि एक डॉलर गिरते मेरा खजाना भर जाएगा हिंदुस्तान का, या मैं बड़े दुखी हो रहा था मेरा तो पेट्रोल डीजल का बिल बहुत भारी है, आ एक डॉलर घटा, एक, एक डॉलर घटा राहत मिली।
अच्छा।
नहीं, ये एक डॉलर ईरान की सिचुएशन में घटा है,
एग्जैक्टली, जहाँ पे बढ़ सकता था।
जहां बढ़ सकता है डर है कि कहीं सिचुएशन कोई एक आध स्टेटमेंट इधर उधर का आ गया कि इसने किया उसने करवाया, काइंड ऑफ, तो उस समय घट रहा है, वो इंपॉर्टेंट है।
करेक्ट। करेक्ट करेक्ट
क्वांटम इंपॉर्टेंट नहीं है, डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है।
करेक्ट।
डायरेक्शन नीचे की तरफ का कच्चा तेल का वो इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा सबसे बढ़िया चीज़ इस मार्केट की जो मुझे लग रही है ना, वो है बाजार की स्पीड, बढ़ने की भी घटने की भी।
हम्म। हाँ। ओके।
दो चीज़ें बाजार में बहुत अच्छी है, एक स्पीड और दूसरा लेवल्स।
ठीक है।
रुकने के लेवल भी जहां सपोर्ट आ रहा है एकदम सही सपोर्ट पर रुक रहे हैं और सही सब जगह नीचे आने पर सपोर्ट ले रहे हैं और एकदम ऊपर के लेवल पे भी प्रॉफिट बुकिंग भी सही लेवल पर आती दिख रही है। तो एक तो स्पीड अच्छा है, परफेक्ट लेवल पे बाजार नीचे सपोर्ट ले रहे हैं और परफेक्ट लेवल पर रुकावट भी आ रही है।
ठीक है।
इससे बढ़िया मार्केट मिलेगा नहीं। अब प्रॉब्लम क्या है आपके लिए, निफ्टी बैंक निफ्टी की रेंज छोटी है और छोटी रेंज में पैसा इंडेक्स में बनाना मुश्किल होता है, ठीक है। और ऐसे में आपके पास दो ही तरीके हैं पैसा बनाने के। एक, अगर आप इंडेक्स ट्रेडर नहीं है और इंडेक्स में ट्रेड करना है तो आपको एकदम सपोर्ट लेवल पे ले लेना है। जैसे कल बाईस चार सौ, सौ पॉइंट नीचे खुला, क्यों खुला पता नहीं, और हमने इसलिए कहा कि हमारे हिसाब से सौ पॉइंट नीचे खुलना नहीं चाहिए, खुले तो वो एकदम परफेक्ट सपोर्ट लेवल है, वहां लेना चाहिए। सेम सैंतालीस नौ सौ नौ सौ पच्चीस वो परफेक्ट लेवल है बैंक निफ्टी के लिए, वहां लेना चाहिए। और दोनों ने शुरुआती में जहां खुले वहीं पर बॉटम बनाया। ऊपर में आप अड़तालीस दो सौ पचास बैंक निफ्टी का लेवल था, दो सौ पच्चीस दो सौ पचास एग्जैक्ट वहीं पहुंचा।
करेक्ट।
निफ्टी का बाईस छह सौ था, बाईस पाँच सौ इक्यानवे का हाई बना दिया। सो अगर आप वैसे भी ट्रेड करें तो आपको दिन के दौरान दो सौ पॉइंट ये सोचो, चलो पच्चीस पच्चीस दोनों साइड के निकाल दो, तो भी डेढ़ सौ सवा सौ पॉइंट अगर आपको निफ्टी में मिल गए और बैंक निफ्टी में आप चलो साढ़े तीन सौ पॉइंट की रेंज है, सौ पॉइंट निकाल दो, दो सौ ढाई सौ पॉइंट मिल गए, तो एज इंडेक्स ट्रेडर आपके लिए काफी है।
ओके।
ऐसे बाजार में अगर आप सही, इंपॉर्टेंट क्या है, स्पीड और डायरेक्ट और लेवल्स। तो स्पीड एकदम बाजार की बहुत आराम से है, मुश्किल कब होती है? जब बहुत फास्ट मूवमेंट हो, हम्म। तब आप जब तक सोचे ट्रेड लें तब तक, या अगर गलत ट्रेड ले लिया तुरंत स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाएगा। तो एक इसकी स्पीड ठीक है हम्म। और दूसरा लेवल को रेस्पेक्ट कर रहा है नीचे भी और ऊपर भी। तो मेरे ख्याल से इंडेक्स ट्रेडर के लिए इससे बढ़िया मार्केट मिलेगा नहीं। प्रॉब्लम क्या है? छोटी रेंज है और इंडेक्स ट्रेडर्स को चाहिए वॉलेटिलिटी। हटाओ, stocks में आ जाओ।
करेक्ट।
stocks ये मजे हैं अच्छे नतीजे वाले मिड कैप स्मॉल कैप। मैं पिछले दो हफ्ते से एक ही बात बोल रहा हूँ, अच्छे नतीजे वाले mid cap small cap share देखिए और अच्छे नतीजे वाले रिजल्ट के पहले भी और रिजल्ट के बाद भी जो दौड़ लगा रहे हैं पूछे, मतलब आज भी तीन चार stock मैंने निकाले, आ, बहुत बढ़िया है।
Exactly.
सो I think ये रखिए। और फिर भी जिसको इंडेक्स में ही ट्रेड करना है उनके लिए एक आखिरी लाइन मैंने लिखी है, बाईस चार सौ बाईस छः सौ, ये आपकी इंडेक्स की रेंज है। बाईस चार सौ के नीचे इंडेक्स एक बार टॉप आउट करके नीचे जाने के संकेत देगा, बाईस छह सौ के ऊपर और मजबूत होने के संकेत देगा। ये आज के लिए बात करूं तो अब मुझे लगता है इस रेंज में टाइम पास करते हुए वक्त बिताने की कोशिश बाजार कर सकते हैं।
ठीक है सर।
बाईस छह सौ के ऊपर थोड़ी और मजबूती बढ़ने के संकेत आएंगे, बाईस चार सौ के नीचे थोड़ा और कमजोर।